सो, दोस्तों 2022 में WhatsApp का बहुत तगड़ा और बहुत बड़ा अपडेट आया है जो आपके WhatsApp को बना देता है गुड लुकिंग, साथ में आपके चैटिंग एक्सपीरियंस को कर देता है इंप्रूव। सो दोस्तों टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलते अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और देखते हैं कौन-कौन से अपडेट आए हैं और इनका यूज आप कैसे कर सकते हैं। So hello guys, myself Pritam Tiwari and you are watching your own channel TikTok.
दोस्तों आ चुके हैं हम अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। अब दोस्तों सबसे पहले मैं जा करके अपना डुओ WhatsApp ऑन करता हूँ। मैं अपना वो वाला WhatsApp ऑन नहीं करूँगा क्योंकि उसमें बहुत सारे मैसेजेस आ जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सिंपल मैं अपना दूसरा WhatsApp ऑन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा अपडेट जो देखने को मिल रहा है वह यह है कि जब भी आप ग्रुप कॉलिंग करते हैं तो ग्रुप कॉलिंग में आपको एक ज्वाइन बटन का ऑप्शन मिल जाता है। मैं जाता हूँ अपने दूसरे मोबाइल से, एक ग्रुप मैंने क्रिएट कर लिया है, इसमें मैंने अपने फैमिली मेम्बर को ऐड कर लिया है। अब यहाँ पर मैं ग्रुप कॉलिंग करता हूँ। सिंपल सा जैसे ही आप ग्रुप कॉलिंग करेंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से ज्वाइन बटन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साथ में यह भी देखने को मिल जाता है कि इस ग्रुप कॉलिंग में कौन किस किस को ग्रुप कॉलिंग के लिए इनवाइट किया गया है। फिलहाल मैं इसको इग्नोर कर देता हूं क्योंकि मुझे अभी ये ग्रुप कॉलिंग नहीं चाहिए। दोस्तों दूसरा अपडेट जो देखने को मिल रहा है वो है आर्काइव्ड मैसेज का। यहाँ पर सिंपल सा आप देख सकते हैं मैंने एक मैसेज आर्काइव्ड करके रख चुका है। दोस्तों जब भी हम किसी से मैसेज हाइड करना चाहते हैं या किसी से मैसेज छुपाना चाहते हैं या किसी के मैसेज को परेशान हो जाते हैं तो हम उसे आर्काइव्ड मोड पर डाल देते थे। तो यहाँ पर क्या होता था दोस्तों, सामने वाला जैसे ही वो मैसेज करता था, जैसे कि मैं दिखा दे रहा हूं, सामने वाला जैसे ही मैसेज करता था वैसे ही क्या होता था कि वो मैसेज जो है वो निकल करके आ जाता था एंड इस तरीके से नोटिफिकेशन पे भी शो होता था एंड इस और वो बाहर भी आ जाता, जिसकी वजह से हमें आर्काइव करने के कोई फ़ायदे ही नहीं होते थे। लेकिन दोस्तों अब इसको फिक्स किया जा चुका है। यहाँ पर सिंपल सा जाना है आपको अपने मोबाइल के सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद आपको चैट्स में जाना है। चैट्स में जाने के बाद आपको कीप चैट आर्काइव्ड का जो ऑप्शन दिख रहा होगा इस ऑप्शन को आपको ऑन कर देना है। अब दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं मैं बैक कर दे रहा हूं। अब बैक करने के बाद मैं यहां पर कोई भी मैसेज करता हूं, सॉरी इसको आर्काइव कर देता हूं। अब मैं कोई भी मैसेज करता हूं तो यहां पर मैं भेज देता हूं एंड भेजने के बाद ये मैसेज देख लीजिए आप नहीं बाहर आया है और यहां पर जा करके देख सकता हूं तो यहां पर मैसेज आ चुके हैं। इसके बाद आप देख लीजिए मैं यहां पर टाइपिंग कर रहा हूं। इसके बाद मैं जैसे ही मैसेज भेज देता हूं फिर से मैसेज आ चुके हैं, लेकिन ये आर्काइव्ड लिस्ट से बाहर नहीं आया है। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा फीचर देखने को मिला है। दोस्तों इसके बाद मैं अगला फीचर आपको बता दे रहा हूँ क्या नया अपडेट देखने को मिला है। जैसे ही आप प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक करते हैं तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है। पहले होता था दोस्तों कि ये जो प्रोफाइल फोटो है ये पूरे यहाँ पर फोर बाई थ्री के साइज में देखने को मिलता था, साथ में ये ऑनलाइन जो लिखा हुआ है ये भी एक साइड में देखने को मिलता था। लेकिन दोस्तों अब ये फिक्स कर दिया गया है और इसको पूरी तरीके से चेंज कर दिया गया है।
दोस्तों अगला अपडेट जो देखने को मिल रहा है वो अपडेट ये है कि आप अपने मैसेज को डिसअपेयर कर सकते हैं। डिसअपेयर का ऑप्शन दोस्तों बहुत ही मज़ेदार है। इससे क्या होता है, जब आप किसी ग्रुप के एडमिन हैं या फिर आप अपने चैट के एडमिन हैं, देखिए दोस्तों इसके लिए मेन यही बात है, इसको कोई नहीं बताता है इस बात को, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूँ कि अगर आप अपने चैट के एडमिन हैं, मतलब आपके द्वारा भेजा गया चैट है, केवल उसी को आप डिसअपेयर कर सकते हैं। अगर आप किसी ग्रुप के एडमिन हैं तो उस ग्रुप में आने वाले मैसेजेस को डिसअपेयर कर सकते हैं। डिसअपेयर का फायदा ये होता है कि जब आप किसी को मैसेज करते हैं उसके लिए आप टाइमर सेट कर सकते हैं कि इतने टाइमर के बाद वो मैसेज जो है वो ऑटोमेटिकली डिलीट होते जाएगा। जैसे मैंने कोई एक जनरल नॉलेज का एक ग्रुप बनाया हुआ है तो उसमें सिंपली क्या करूंगा मैं कि जो मैं यहाँ पर लगा सकता हूँ नब्बे दिन, तो नब्बे दिन पहले वाले जो पुराने मैसेजेस है वो ऑटोमेटिकली डिलीट होते जाएंगे। अगर मैंने सात दिन के लगाया तो सात दिन वाले मैसेज जो है उसके पहले के मैसेज डिलीट होते जाएंगे, एंड चौबीस घंटे के लगाया तो चौबीस घंटे के पहले के मैसेज जो है वो डिलीट होते जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको अपने दोस्तों को भर भर के गाली वाली देना है या फिर ऐसा कुछ करना है तो आप ये फंक्शन बहुत ही अच्छा है, बढ़िया से गाली दे दीजिए, उसके बाद उसको 24 आवर्स के लिए लगा दीजिए डिसअपेयर पे, एंड फिर वो मैसेज ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। दोस्तों अगला अपडेट जो देखने को मिल रहा है वो यह है कि आपको यहाँ पर सिंपली जाना है एंड कोई भी, कोई भी फोटो एक सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर मैं जा करके आपको दिखा दे रहा हूँ, कोई भी एक फोटो सिलेक्ट कर लेना है। सॉरी ये मैंने अभी अभी क्रिएट किया है तो नहीं आ रहा है। यहाँ पर जैसे कि मैंने ये फोटो सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब ये फोटो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ सिंपली सा ऑप्शन दिख जाता है यहाँ पर वन टाइप का। अब ये वन टाइप का जैसे ही ऑप्शन आप सिलेक्ट कर लेते हैं तो सामने वाला इस फोटो को केवल एक बार ही ओपन करके देख सकता है। अब मैं इसको इस, कुछ इस तरीके से बता देता हूं, मैं इसको बैक कर देता हूं और फिलहाल आपको बता देता हूं कि ये किस तरीके से काम करता है। अब मैंने दूसरे वाले मोबाइल से एक फोटो भेज दे रहा हूं एंड उसके ऊपर वन टैप जो है उसको ऑन कर दे रहा हूं। अब इसके बाद मैं भेज देता हूं तो ये फोटो जो है वो फोटो की तरह नहीं आता, कुछ इस तरीके से बन करके आता है। अब ये फोटो अ, कुछ अ, मतलब हम लोगों को पहले क्या है, हम लोग बाकी फोटोज जो भेजते हैं वो पूरे बिग साइज में दिख जाता है, लेकिन ये बिल्कुल एक फाइल की तरह दिखाई देता है एंड इसको हम एक ही बार ओपन कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ ऑप्शन आ जाता है this photo is set to view once, मतलब इसको आप एक ही बार देख सकते हैं। ये मैंने देख लिया एंड मैं बैक कर दिया। अब ये देख लीजिए ओपन का ऑप्शन शो हो रहा है, मतलब इसका मतलब हमने ये फाइल ओपन कर लिया है। अब जा करके इसको हम दोबारा ओपन नहीं कर सकते, मैं इसके ऊपर कई बार भी टैप कर लूँ। तो दोस्तों यही थे कुछ WhatsApp के ट्रिक एंड कुछ कुछ WhatsApp में जो चेंजेस हुए हैं जो हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं।
दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो यार चैनल को, और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दो वीडियो को। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।